कोनिचिवा गाइस, कैसे हो आप सब? Kuroko'sBasketball के एपिसोड नंबर टू में आप लोग का हार्दिक स्वागत है। और एपिसोड नंबर टू के शुरुआत में हमें दिखाया जाता है जो अपना कागेमी होता है वो बास्केटबॉल की प्रैक्टिस कर रहा होता है और तभी वो अपने मन में सोचने लगता है एग्जैक्टली ये जनरेशन ऑफ मिरेकल कितनी ज़्यादा स्ट्रांग है। और फिर उसको कुरोको का बात याद आता है जो कि उसने रात को कहा रहता है और वो बोलता है कि जो जनरेशन ऑफ मिरेकल है वो तुमको बहुत ज़्यादा डिस्ट्रॉय कर देंगे। और वहीं पर वो सारी की सारी बातें याद कर रहा होता है जो कि उसने रात को कहा रहता है कि वो जनरेशन ऑफ मिरेकल से फाइट करेगा। और जो कुरोको ने उसको कहा रहता है कि वो मेरे लाइट का शेडो बनेगा और उसको जापान का सबसे बेस्ट प्लेयर बना के दिखाएगा। और फिर तभी हमें दिखाया जाता है जो अपना कागेमी होता है वो ह्यूगा के पास जाता है जो कि टीम कैप्टन होता है और उसको बोलता है कि उसको गेम खेलना है एक असली गेम। और जो ह्यूगा होता है वो बताता है कि तुम अभी गेम नहीं खेल सकते क्योंकि तुम अभी ऑफिशियल मेंबर नहीं हो अब हमारे टीम के। और फिर तभी कागेमी रिको के पास जाता है और उसको बोलता है एक टीम मेंबर का ऑफिशियल फॉर्म देना। और रिको बोलती है तुम भी, और कागेमी बोलता है कि तुम भी से मतलब। और तभी रिको बताती है कि इससे पहले जो कुरोको आया था उसने भी टीम मेंबर का फॉर्म मांगा था। और फिर रिको उसको फॉर्म दे देती है और कागेमी फॉर्म लेके जाने वाला होता है। तभी उसको बोलती है कि मुझे मंडे को एट फोर्टी ए एम पे ये फॉर्म चाहिए टेरिस टेरिस के ऊपर, ठीक है। और फिर तभी हमें दिखाया जाता है जो अपना कागेमी होता है वो एक बोर्ड देखने लगता है और उसमें जो जनरेशन ऑफ मिरेकल के ऊपर लिखा हुआ रहता है और वो बोलते हैं ये लोग काफ़ी ज़्यादा डिसेंट है। और तभी जो कुरोको होता है वो बोलता है हाँ वो तो है। और तभी जो कागेमी होता है वो बहुत ज़ोर से चिल्लाता है और बोलता है कि तुम मुझे ऐसे डराया मत करो। और वो बोलता है कि शांत रहो, इधर देखो शांत एरिया है। और फिर जो अपना कागेमी होता है वो उसका बाल पकड़ के बोलता है कि तुम मुझे मत सिखाओ। और फिर तभी कागेमी अपने मन में सोचने लगता है कि जितने भी जनरेशन ऑफ मिरेकल थे सब लोग एक स्ट्रॉन्ग स्कूल में गए जहाँ की वो अपना बास्केटबॉल करियर आगे बढ़ा सकते थे, मगर इस जो कुरोको है सिक्स प्लेयर इसने यहाँ पे आ गया मगर क्यों। और फिर तभी कागेमी उसको कुछ बोलने वाला होता है और वो बोलता है कुरोको, और तभी वहाँ से देखता है कि वो जो कुरोको होता है वो वहाँ से गायब हो चुका होता है। और फिर तभी हमें नेक्स्ट डे का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे कि रिको और बाकी सारे प्लेयर टेरिस के ऊपर रहते हैं और वो बोलते हैं कि अब होगा गेम शुरू। और फिर तभी कागेमी बोलता है आज मंडे है और पाँच मिनट के अंदर अंदर असेंबली स्टार्ट होने वाला है और ये लो जल्दी से फॉर्म लो और हमको जाने दो यहाँ से। और तभी रिको बोलती है लेकिन उससे पहले मैं तुम लोग को ये बताना चाहती हूँ कि इस जब ये क्लब बना था तब हम लोग ने प्रॉमिस किया था कि हम लोग अपना पूरा हंड्रेड परसेंट देंगे बास्केटबॉल को, और मैं चाहती हूँ कि तुम लोग प्रॉमिस करो कि तुम लोग अपना हंड्रेड परसेंट दोगे। और तभी कागेमी बोलता है कि हाँ हम लोग हंड्रेड परसेंट देंगे, हम लोग काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं। और वहीं रिको बोलती है कि मुझे पता है तुम लोग अच्छे प्लेयर हो, मगर मुझे चाहिए कि तुम इस रेलिंग के ऊपर खड़े हो जाओ और वहाँ जाके सब लोग चिल्लाओ कि तुम्हारा नाम क्या है और तुम्हारा गोल क्या है और तुम इस टीम को क्यों ज्वाइन कर रहे हो। और अगर तुम लोग वो नहीं कर पाए तो तुम अपने लव के सामने नेकेड जाओगे और अपने लव कन्फेशन दोगे। और वहीं पर जितने भी लोग होते हैं सब लोग बहुत ज़्यादा हैरान हो जाते हैं एक्सेप्ट कागमी और कुरुको। और तभी रिको बताती है कि पिछले साल सबने ये चीज़ किया था और तुम्हें भी करना चाहिए। और फिर तभी कागमी बोलता है कि अच्छा ठीक है मैं करूँगा, और वो वहाँ से कूद जाता है और जो रेलिंग के ऊपर जाके सीधा खड़ा होता है और वहाँ पे खड़े होकर बोलता है कि सब लोग सुनो, मेरा नाम कागमी है और मैं क्लास ये ये का हूँ और मैं पूरे जनरेशन ऑफ मिरेकल को हराऊंगा और जापान का सबसे बेस्ट प्लेयर बन के दिखाऊंगा। और फिर जो असेंबली में से कुछ लोग अपने मन में सोच रहे होते हैं कि ये लोग फिर से इस साल कर रहे हैं। और फिर तभी रिको बताती है कि अब नेक्स्ट कौन जाने वाला है, और वहीं पर सब लोग बोल रहे थे कि मैं नहीं जा रहा, मैं नहीं जा रहा। और फिर एक बंदा रेडी होता है जाने के लिए और वो जाता है और वो बहुत धीरे धीरे बोल रहा होता है, मगर वो इतना ज़्यादा लंबा चौड़ा बोलने लगता है कि रिको उसको एक लात मार के हटा देती है। और फिर बोलते हैं नेक्स्ट कौन आ रहा है, और फिर तभी एक बंदा आता है और वो बोलता है उसका क्लास नाम और पर्पस, और वो बोलता है कि मैं इस टीम को क्यों ज्वाइन कर रहा हूँ। और फिर नेक्स्ट बंदा आता है और वो भी बोलता है। और फिर तभी रिको बोलती है अगला कौन है, और तभी कुरुको बोलता है मैं हूँ, और वो बोलता है कि मैं कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं हूँ बोलने में, तो क्या मैं ये माइक यूज़ कर सकता हूँ। और तभी जैसे गुरु को बोलने जा रहा होता है तभी वहाँ पे एक टीचर आ जाता है और उसको बोलता है कि मुझे पता था ये तुम ही बास्केटबॉल वाले हो, और फिर वो वहाँ पे उनको बैठ के डांटने लगता है। और फिर हमें इवनिंग का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे कि कागमी फिर से अपना वो स्टफ़ खरीद लेता है और वो बैठ के खाने लगता है और वो बात कर रहा होता है स्कूल के बारे में। और तभी वो देखता है कि फिर से वहाँ कुरुको बैठा हुआ रहता है और वो बोलता है कि तुम यहाँ फिर से आके मुझे डरा दिया। और फिर तभी कागमी उसको बताता है कि मेरे को बहुत टाइम से ये बोलना था तुमसे कि तुम क्यों ना ये स्कूल छोड़ के कोई बड़े स्कूल में चले जाओ, जैसे कि बाकी सारे प्लेयर्स ने किया तुम्हारे जनरेशन ऑफ मिरेकल के। और फिर तभी कुरुको बताता है कि जब हम लोग खेलते थे तब हम लोग को एक ही चीज़ सिखाया जाता था कि हमको सिर्फ जीतना है, नो मैटर व्हाट, कुछ भी हो जाए हमको सिर्फ जीतना है। और इस चीज़ की वजह से एक चीज़ हम लोग पीछे, एक चीज़ में हम लोग पीछे रह गए, वो था कि टीममेट। और मैं चाहता था कि हम लोग एक साथ मिल के खेलें, मगर इस यहाँ पे ये हुआ कि वो लोग स्ट्रॉन्ग तो बन गए मगर उनके अंदर टीममेट का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं रहा और इसलिए मैंने उनको छोड़ दिया। और तब एक आगे में बोलता है तो तुमने डिसाइड किया कि तुम लोग, तुम जनरेशन ऑफ मिरेकल को हराओगे। और वहीं कुरुको बोलता है हाँ, और मैंने डिसाइड किया कि मैं तुमको जापान का सबसे बेस्ट प्लेयर बनवाऊंगा और तुम्हारी बात से और जो कोच की बात है वो मुझे बहुत ज़्यादा हिट की, इसलिए मैंने ऐसा डिसीजन लिया। और तभी कागमी उठ के बोलता है कि ये मत कहो कि तुम मुझे जापान का सबसे बेस्ट प्लेयर बनाओगे, ये कहो कि हम लोग जापान का सबसे बेस्ट प्लेयर बन के दिखाएंगे। और फिर हमें नेक्स्ट डे का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे कि सब लोग खिड़की के सामने खड़े रहते हैं और वहीं कागमी जाता है और देखते हैं क्या है वो बाहर, और वो जाता है और देखता है कि वहाँ पे कुरुको ने अपना कन्फेशन लिखा रहता है कि वो अपना गोल को अचीव करके दिखाएगा। और वहीं पे जो रिको होती है वो बोलती है कि हाँ ये एक्सेप्ट किया जा सकता है। और फिर हमें ड्रेसिंग रूम का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे कि जो शिंजी होता है वो देखता है कि उसके सामने एक मैगजीन पड़ा रहता है जहाँ पे कि जनरेशन ऑफ मिरेकल के बारे में लिखा रहता है और सबके ऊपर एक एक अलग अलग पेज बना हुआ रहता है सारे के सारे जनरेशन ऑफ मिरेकल के ऊपर। और वो देखता है कि कुरुको का वहाँ पे कहीं पे भी नहीं रहता है और वो बोलते हैं कि तुम्हारा क्यों नहीं है, और वो कुरुको बताता है कि जब मेरे, जब इंटरव्यू लेने आए थे सब लोग तो वो लोग मेरे बारे में भूल गए और तब लोग बोलते हैं अच्छा ये हो सकता है और वो उन लोग रोने लगते हैं उसके लिए। और फिर तभी वहाँ पे एक बंदा आता है और वो बोलता है कि जो हमको अप्रूवल मिल गया है अपना मैच खेलने का और वो बोलता है कि जो कोच है वो उछलते उछलते आ रही थी मतलब स्किपिंग करते हुए आ रही थी। तभी उसमें से एक बंदा बोलता है कि वो स्किपिंग कर रही थी और वो ह्यूगा होता है और वो बताता है कि जब भी वो स्किपिंग करते हुए आती है तो मतलब कि हम लोग को एक बहुत ही तगड़ा टीम के साथ खेलना पड़ेगा। और फिर तभी हमें स्कूल के बाहर का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे कि एक बंदा आता है और वो अपने मन में सोचा होता है अच्छा ये सेरिन स्कूल है, ये तो काफ़ी ज़्यादा क्लीन है। और वहाँ पे जितनी भी लड़कियाँ होती है वो बोलती है कि ये देखो ये कितना ज़्यादा हॉट लड़का है और ये देखो कितना लंबा भी है और कितना ज़्यादा हैंडसम है। और फिर तभी हमें अंदर का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे कि कागेमी और बाकी सब बास्केटबॉल खेल रहे होते हैं। और वहीं पे हमें दिखाया जाता है जो अपना कुरुको होता है वो कागेमी को पास करता है और अपना जो कागेमी होता है वो एक फेक स्टाइल करता है और जो उसके सामने जो बंदा होता है वो बहुत ज़्यादा हैरान हो जाता है वो देख के। और वो फेक स्टाइल होता है कि वो एक तरफ बॉल ले जाता है और फिर दूसरे साइड से निकल जाता है। और फिर तभी वो बंदा उसका पीछा करता है ताकि वो बास्केट ना कर पाए और वो जो कागमी है वो फिर से एक फेक करता है ये कि वो बास्केटबॉल के सामने जाता है और फिर पीछे घूम जाता है और जाके सीधा बास्केट कर देता है। और ये सब देख के वहाँ पे सब लोग बहुत ज़्यादा हैरान हो जाते हैं। और तभी सब लोग वहाँ सब उसकी तारीफ़ कर रहे होते हैं और वहीं पे हमें वो नया बंदा दिखाया जाता है जो कि कागेमी को देख रहा होता है और हल्का सा स्माइल करता है। और फिर तभी वहाँ पे सब लोग बात करने लगते हैं कि जो कागेमी वो पक्का जनरेशन ऑफ मिरेकल को हरा सकता है। और तभी वहाँ पे वो कोच आ जाती है रिकू और वो बोलती है कि एक प्रैक्टिस मैच होगा काइको हाई स्कूल के साथ। और वहीं पे शिंजी बोलता है हम लोग उनको कैसे हरा सकते हैं, वो हमसे काफ़ी ज़्यादा आगे हैं। और वहीं पे रिको बताती है कि ये जो काइजो हाई स्कूल है इसमें एक जनरेशन ऑफ मिरेकल है। और वहीं ये बात सुन के जो अपना कागेमी होता है वो काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता है और बोलता है कि मुझे एक्सपेक्ट नहीं था कि मैं एक जनरेशन ऑफ मिरेकल के साथ बड़ी जल्दी खेलने को मिलेगा मेरे को। और फिर तभी हमें बताया जाता है कि जो कीसे वो एक मॉडल भी है। और फिर हमें दिखाया जाता है वहाँ पे सारी की सारी लड़कियाँ उसका ऑटोग्राफ लेने के लिए भीड़ लगा देती है। और वहीं पे जो अपना कुरुको होता है वो किसी को बोलता है हे कीसे कैसे हो तुम, और जो कीसे होता है वो बोलता है कि हाँ बहुत टाइम हो गया तुमसे मिले हुए, कैसे हो तुम। और फिर तभी वहाँ पे कीसे सबको बताने लगता है कि जैसे ही मुझे पता चला कि हम लोग का मैच होने वाला है सेरिन हाई स्कूल के साथ, तभी मुझे याद आया कि जो कुरुको है वो वहाँ पे एक स्टूडेंट है, तो मैं उनसे मिलने के लिए आ गया। और वहीं पे एक बंदा कीसे के बारे में पढ़ रहा होता है मैगजीन में कि जो कीसे है उसने अपने सेकेंड ईयर में ही बास्केटबॉल स्टार्ट कर दिया था और वो इतना ज़्यादा अच्छा खेल रहा था कि टेको टीम ने उसको एक अपने रेगुलर प्लेयर बना लिया था। और फिर तभी वहाँ पे कीसे सबसे बात कर रहा होता है और अचानक से उसकी तरफ एक बॉल आता है और अपना जो कीसे होता है वो बॉल आराम से रोक लेता है। और वहीं पे वो बोलता है कि ये तुम क्या कर रहे थे, और जो कागमी वो होता है वो बोलता है कि सॉरी मैं तुम्हारा रीयूनियन इंटरप्ट कर रहा हूँ, मगर मुझे तुमसे पूछना है कि क्या तुम मेरे साथ वन ऑन वन खेलोगे अभी। और वहाँ पे जो कीसे होता है वो थोड़ा सा अजीब फेस बना के बोलता है अच्छा चलो ठीक है खेल ही लेते हैं। और फिर तभी हमें दिखाया जाता है अपने जो कीसे होता है और कागेमी दोनों के दोनों वन ऑन वन करते हैं और जहाँ पे कि जो कीसे होता है वो सेम ट्रिक कागेमी के ऊपर अपनाता है, जो कि कागेमी ने थोड़ी देर पहले किया था। और तभी रिको अपने मन में सोचती है कि हाँ उसको किसी ने बताया था कि जो कीसे है वो जैसे किसी का भी मूव देखता है और तुरंत उसको कॉपी कर लेता है। और वहीं पे जो कागमी होता है वो अपने मन में सोच रहा होता है उसने मेरा मूव चुरा लिया। और वहीं पे जो कीसे होता है वो बास्केटबॉल बास्केट करने के जा ही रहा होता है, वहीं पे कागे कागमी जो होता है उसको रोकता है और मगर जो कीसे होता है वो बास्केट कर देता है। और वहीं पे जो कीसे होता है वो कागेमी को बोलता है मुझे पता नहीं था कि तुम इतना गंदा परफॉर्म करोगे। और वो फिर कीसे का कुरुको के पास जाता है और उसको बोलता है कि चलो एक साथ हम लोग खेलते हैं, तुम मेरे स्कूल आ जाओ और हम लोग एक साथ खेलेंगे, तुम यहाँ पे रहोगे तो तुम अपना जो टैलेंट है वो पूरा वेस्ट कर दोगे। बट जो अपना कुरुको होता है वो उसको मना कर देता है और बोलता है कि मैं ये टीम ज्वाइन नहीं कर सकता। और तभी किसे बोलता है तुमको हो क्या गया, तुम हमेशा सोचते कि जीतना ही सब कुछ है। और तभी कुरुको बोलता है कि जब से मैंने वो छोड़ा तब से मुझे मेरा जो थॉट है वो चेंज हो गया और जीतना ही सब कुछ नहीं है। ऊपर से मैंने कागेमी को प्रॉमिस कर दिया है कि हम लोग साथ में मिलकर जनरेशन ऑफ मिरेकल को हराएंगे। और वहीं पे अपना जो कागेमी होता है वो उठता है और हंसता है और अपने मन में सोच रहा होता है कि ये एक प्लेयर था जनरेशन ऑफ मिरेकल से और ये इतना ज़्यादा स्ट्रांग है और बाकी के जो चार जनरेशन ऑफ मिरेकल हैं वो कितने ज़्यादा स्ट्रांग होंगे, और इस बात से वो बहुत ज़्यादा खुश होता है। सो गाइज यहीं पे Kuroko'sBasketball का एपिसोड नंबर टू खत्म हो जाता है। और आपको ये एपिसोड कैसा लगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और मैं आपको मिलूंगा अगले एपिसोड में, तब तक के लिए सायोनारा।
ストライカーだ。